आज मैं एक ऐसा रेचिपी बतारी जो खाने में बहर टेस्टी और लाजवाब रेचिपी जो फटा फट से आप बना सकते नास्ता या डिनार जिस टाइम आपको मन करें उस टाइम बना के आप खिला सकते बच्चों को बड़े भी खा सकते सबसे पहले हम आइल लेंगे फ्राइपें में तूटी की स्पूल उसमें हम एक होल ओनियन चॉप किया हुआ डालेंगे जब ओनियन हलका सा ब्राउन हो तब आप जो भी सब्जी जो रेजी के गुला के बच्चे नहीं खाते खास करें वो सब्जी को फाइन चॉप करें रफ्ली चॉप फाइन इसमें मिक्स करें ठीक है ना कितने सब्जी आप चाहें उतना ला सकते है क्वांटिटी चाहस से फाइस स्पून रहेगा हर सब्जी का ठीक है ना हर वेजिटेबन का अब हलका प्याज लाल हो गया है तो हम पत्ता को भी दिम्ला मिर्च छोटी कटोरी से मैं बना रही हो भरकी अब इसमें हलके मसाला देखनें हाफ टीश्पून चिली प्रेट्स नहींगा ये घर का पीशा हुए काफी तीखा इसमें हाफ टीश्पून डालीगे और रोस्टेट जीरा बस और कुछ नहीं जाएगा स्वार्दा नुथार हम नमत दानेंगे और हलका भूनेंगे बस इसका क्रण्च गहना चाहिए ठीक है ना पनीर को रफली हम हाथ सिस्तर से तोड लेंगे ये भी छोटी कटोरी से एक कटोरी बना दानियों इसमें पनीर इसमों भी अच्छे से हम मिक्स कर लेंगे हमारा चाफिंग बनके तयार है अब हम इसको ठंडा कर लेंगे फिर एक कटोरी हम बेशन लेंगे तीक है उसमें एक अंडा डालेंगे अगर आप अंडा नहीं खाते होगा तो इसकीप कर सकते हैं उसके जगा आप दूद्ले दीजेगा अब इसमें हम थोड़ा सा पानी डालेंगे इतना कि चीला जैसे बनता उतना ही पानी डालना है नमक भी स्वादा नुसालिच में हम डाल देंगे अच्छे से हम मिक्स करेंगे अंडा को अगर आप अंडा नहीं खाते हैं उसके जगा आप दूद से मिक्स कीजेगा दही नहीं दूद से ज्यादा टेस्टी लगता है अगर अंडा खाते है तो तो बेस्टी है आप उससे बना इससे ज्यादा टेस्ट अचा आता है अंडा प्रेशन का लिक्विड देखे इतना पतला रहना चाहिए ठीक है पास से दस मिनट के लिए आप रेस करने पे छोड़ दीजेगा अब एक फ्राइपेल नेंगे उसमें ऐल डाल देंगे वन टी स्पून जब हमारा गरम हो जाए जब हमारा अच्छे से गरों है तभी हम चीला का बैटर इसमें डालेंगे एक से दो चम्मच हम भरके यह कंचूल होता है जो गोल वारा इसकाचूला उससे हम डालेंगे और अच्छे से स्प्रेट करेंगे जदा बड़ा नहीं बनाईए गा है इतना बना सकते कंच्रोल कर जाए उतना ही बड़ा अच्छिला बनाईएगा एक से दो मे जब चिला हमारा कूक हो जाए तब हम उपर देखिआ हलका हलका बबल आ जाग इसका मतलब हमारा कूक हो चुका है इसमें हम मयोनीज का एक लियर लगाएंगे ये रेशिपी ऐसा है जो हर कोई खाना पसंद करें बच्चे बहुत सौक से खाएंगे पीजा वेगारे छोड़के ये एकदम टेस्टी, हेल्दी और डिलिस्यस एक बर जरूर ट्राइ कीजेगा अगर आपको पसंद आए प्लीज लाइक एंड सब्सक्राइब और स्थियर भी खीजिएगा प्लीज वीडियो पूरा देखिएगा अच्छे से आप लगाईएगा बच्चे मयोनी सौक से खाते है इस पर आप चाहें तो कैचप डाल सकते हैं मैं पीजा स्प्रेडर डाल रही हूँ आप कैचप भी डाल सकते हैं एक लेयर इसका भी डालूँगी अब हमारा जो सब्सक्राफिंग है उसको बीच में थोड़ा रखेंगे बहुत ज्यादा नहीं स्टाफिंग डालिएगा यह स्टाफिंग इतना टेस्टी है कि आप ऐसे ही ठाजाएगे जब हमारा स्टाफिंग अच्छे से हो जाए तब हम इस तरह से टेंपरेजर एकदम लो रखिएगा ही इस तरह से एक ऐसे फोल करें फिर दूस्तर शाई इसी तरह से में पूल करेंगे यह नास्ता जो फटा-फटा से 450 खाने में बहुत टेस्टी रखता है कि इस सब्द आप हुआ रख सकते काटके इभी रख सकते मेरे बच्चे तो ऐसे ही खा जाते हैं आप भी एक बार जरूर ट्राइ कीजिएगा अगर रेसिपी पसंद आए तो फुल लाइक कीजिएगा सब्सक्राइब कीजिएगा और बेल आइकन भी जरूर दवाईएगा ताकि हम लोगों को और इस्प्रेशन मिले आगे अच्छा करने का